Hello friends, myself Dr Sunil Tanvar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों आज हम जानेंगे, आज डिस्कस करेंगे एक बड़ी ही कॉमन जो है समस्या है, बट बहुत गंदी समस्या है, वो है OSMF, Oral Submucous Fibrosis। दोस्तों क्या है OSMF ये हम जानेंगे, बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिए गए बेल आइकॉन को प्रेस करना एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आने वाले अनेक उपयोगी वीडियोस की जानकारी दोस्तों आपको मिलती रहे। दोस्तों OSMF यानी Oral Submucous Fibrosis क्या है OSMF? दोस्तों आपने बहुत सारे लोगों को देखा होगा कि उनका जो है खाना खाने के लिए, पानी पीने के लिए उनकी माउथ ओपनिंग रेस्ट्रिक्ट हो जाती है, उनका मुंह नहीं खुलता, वो बड़े परेशान होते हैं। दोस्तों OSMF एक जो है हमारे ओरल कैविटी से रिलेटेड प्रॉब्लम है, जिसमें पेशेंट का जो है वो कंटिन्यू जो है वो टोबैको खाने से, गुटखा खाने से, सुपारी खाने से उसके जो दोनों जबड़ों के बीच में जाम लग जाता है और उसका मुंह नहीं खुल पाता, उसको OSMF बोलते हैं। दोस्तों यूजुअली किसी भी आदमी के पांच फिंगर उसकी माउथ के अंदर आराम से चली जाती है। फाइव फिंगर ओपनिंग हमारे माउथ की, हमारे ओरल कैविटी की होनी चाहिए। दोस्तों जो पेशेंट, जो लोग जो कंटिन्यू टोबैको लेते हैं, जो हमेशा जो है अपने गाल के अंदर जो है सुपारी, पान, गुटखा ये कंटिन्यू रखते हैं, दोस्तों ऐसे लोगों के अंदर की जो स्किन है, जो हमारे गॉड ने हमारे अंदर एक स्किन बनाई है, जो हमारे को तेज मिर्च मसाला खाने से जो उसका प्रोटेक्शन होता है, वो स्किन बर्न हो जाती है। एंड अल्टीमेटली बर्न होने से जो हमारा, हमारी जो ये सुपारी होती है, जो हमारा ये टेनिन होता है, उससे क्या है वो धीरे धीरे हमारी जो मांसपेशियां हैं जो हमारे जबड़े को खोलती हैं, वो क्या है उनके अंदर क्या है जाम लग जाता है बर्निंग के कारण। एंड अल्टीमेटली पेशेंट धीरे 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 वो जो है वो तीन फिंगर मुंह आता है, दो फिंगर, और बहुत बार हमने दोस्तों ऐसे पेशेंट भी देखे हैं जो एक फिंगर भी उसके मुंह में नहीं जा पाती है। That we call the oral submucous fibrosis. दोस्तों ये जो बीमारी है, सबसे मेन इस बीमारी के कारण जो है पेशेंट अगर symptoms की बात करते हैं तो उसका माउथ ओपनिंग नहीं होता, मुंह नहीं खोल पाता। दूसरा, वो जो पेशेंट है उसको जो कोई भी मिर्च मसाले की चीज़ अगर वो खाता है, स्पाइसी फूड खाता है, तो उसको बहुत बर्निंग होती है, बार बार मुंह में उसको जो है अल्सर होते हैं, छाले हो जाते हैं। बट दोस्तों ये है OSMF। अब इसमें जो है इसका क्या मैनेजमेंट है। दोस्तों OSMF जो बीमारी है उसका अगर मैनेजमेंट की बात करें तो ये बीमारी अपने आप में बहुत रेजिस्टेंट है अपने Treatment के लिए।
क्योंकि जब एक बार ये स्टार्ट हो जाती है तो क्या है कि बहुत बार पेशेंट को गुटखा सुपारी बंद करने के बाद भी ये कंटिन्यू जो है माउथ ओपनिंग जो है वो रेस्ट्रिक्ट कंटिन्यू चलती रहती है। सो, इसके लिए जो इसका Treatment है, अगर आपकी थ्री फिंगर या टू फिंगर तक आपकी माउथ ओपनिंग ऑलरेडी है तो दोस्तों इसका Treatment है, जो इसका कॉजेटिव एजेंट है, जो इसका कारण है, उसको रोकना। अगर आपने कितना भी Treatment लिया, आपने गुटखा सुपारी ये बंद नहीं किया तो दोस्तों OSMF बंद नहीं होगा, माउथ ओपनिंग कंटिन्यू रेस्ट्रिक्ट होता रहेगा। सो फर्स्ट Treatment उसको बंद करना है। उसके बाद डॉक्टर जो है आपका जो ओरल कैविटी है उसको एग्जामिनेशन किया जाता है, उसमें कहीं कोई ऐसा अल्सर तो नहीं है जिससे ऐसा लग रहा है कि भाई बहुत बार क्या है, अगर लाख पेशेंट्स में से कई बार एक परसेंट जो पेशेंट्स हैं उनको कैंसर भी में तब्दील हो जाता है, तो कहीं ऐसा तो नहीं है, कोई बायोप्सी लेने की ज़रूरत तो नहीं है। और उसके बाद में जो है कुछ कंजर्वेटिव मैनेजमेंट दिया जाता है जिससे वो आगे हमारा जो है मुंह जो है वो और बंद नहीं हो। दोस्तों अगर किसी पेशेंट्स की माउथ ओपनिंग इतनी रहती है कि उसको एक फिंगर भी नहीं जाती तो उसमें उसकी क्या है सर्जिकल भी उसका Treatment होता है, उसका सर्जरी की जाती है, बट सर्जरी उसकी चैलेंजिंग होती है। दोनों जबड़ों के बीच का जो मांस है उसको खोला जाता है जिससे, लेकिन कम से कम एटलीस्ट क्या है सर्जरी के बाद भी उसमें दो फिंगर माउथ ओपनिंग हम दे सकते हैं और सर्जरी के बाद इतना ही जो है उसका माउथ जो है खोल सकते हैं। सो दोस्तों ये जो बेस्ट उसका जो Treatment है, जो बेस्ट है मैनेजमेंट है, वो प्रिवेंशन। दोस्तों prevention is the better than cure. अगर आप आज ही जो है हम आप जो है टोबैको, स्मोकिंग, सुपारी अगर आप खाते हैं तो उसको आप प्रण लीजिए कि ऐसी प्रॉब्लम मेरे को नहीं हो, इसलिए मेरे को इसको बंद कर देना है। And I hope this information regarding OSMF is useful for you. You can share with your family and friends. अगर आपका कोई इसके रिगार्डिंग क्वेश्चन है आप मेरे कमेंट बॉक्स पे जो है आप डाल सकते हैं। I will definitely reply. Thank you.